नमस्कार। लाइफ में जरूरी नहीं कि हर बार आपकी शुरुआत अच्छी हो। कभी-कभी आप कोई प्रोजेक्ट हाथ में लेते हैं, कोई कार्य हाथ में लेते हैं और स्टार्टिंग शुरुआत में ही आपको असफलता मिल जाती है, या आपको एक बार दो बार असफलता मिल जाती है, आप अनसक्सेस हो जाते हो, तो आप क्या करते हो? हताश होते हो, फ्रस्ट्रेट होते हो, निराश होते हो। अगर कार्य के शुरुआत में असफलता मिले तो क्या हमें दोबारा प्रयास नहीं करना चाहिए? क्या हमें बार-बार अपने लक्ष्य के प्रति सजग नहीं रहना चाहिए? क्या हमें बार-बार कोशिश, कोशिश नहीं करनी चाहिए? अपने आप को फेलियर न माने। बहुत से लोग सक्सेस लोग हुए जो शुरुआत में उनको असफलता मिली, लेकिन फिर भी उन्होंने हार नहीं मानी। क्या जिन्होंने कह दिया कि यह तेरे से नहीं हो सकता, क्या वो भगवान है क्या? कोई भी व्यक्ति अगर कह दे कि यार ये कार्य तेरे से नहीं हो सकता, तो क्यों नहीं हो सकता? क्या कमी है अपन? उस कमी को दूर करिए और आगे बढ़िए। ऐसा ही वाकया मशहूर सिंगर लता मंगेशकर के साथ हुआ, सदी की महागायिका जिसे सुरों का सरताज भी कहा जाता है, लता मंगेशकर को भारत रत्न का अवार्ड दिया गया। लता मंगेशकर को शुरुआत में ऐसे ही नेग्लिजेंसी का सामना करना पड़ा। शुरुआत में उनको इग्नोर किया गया, आवाज पतली कहकर। एक ऐसा वाकया, एक ऐसा स्टोरी मैं अभी आपको सुनाऊंगा। शुरुआत में लता मंगेशकर हरीशचंद्र बाली फिल्म के गानों की रिकॉर्डिंग कर रही थी। जब वो फिल्म के गानों की रिकॉर्डिंग कर रही थी ना, तो उस वक्त के मास्टर हैदर अली की नज़र लता मंगेशकर के ऊपर पड़ी और उन्होंने इनके गानों को सुना तो बहुत ही अच्छी आवाज़ इनको लगी। इन्होंने उस वक्त के मशहूर प्रोड्यूसर शशिधर मुखर्जी से लता मंगेशकर की आ, आ, मुलाकात करवाई। उस वक्त शशिधर मुखर्जी शहीद फिल्म बना रहे थे, तो मास्टर हैदर अली ने कहा कि इस लड़की को इस फिल्म में सिंगर के रूप में ले। जब शशिधर मुखर्जी ने लता मंगेशकर की आवाज़ सुनी, तो जब आवाज़ सुनी तो शशिधर मुखर्जी ने कहा कि इस लड़की की आवाज़ बहुत पतली है, ये इस बॉलीवुड इंडस्ट्री में कभी भी सिंगर नहीं बन सकती है, इतनी पतली आवाज वाली लड़की इस इंडस्ट्री में नहीं चल सकती। शुरुआत में rejection झेला लता मंगेशकर ने, लेकिन हार नहीं मानी। फिर मास्टर हैदर अली एक मूवी बना रहे थे, मजबूर नाम का। उसमें मास्टर हैदर अली ने लता मंगेशकर को मौका दिया फिल्म में गाना गाने के लिए, और उन्होंने उस वक्त का मशहूर गाना गाया लता मंगेशकर ने, दिल मेरा तोड़ा और मुझे कहीं का ना छोड़ा। इस गाने ने रातों रात लता मंगेशकर को इंडस्ट्री का सुपर सिंगर बना दिया। तो जब जरूरी नहीं कि शुरुआत में आपको rejection मिले मिले तो इसका मतलब यह नहीं कि आप सफल नहीं हो सकते हो।
rejection जब लता मंगेशकर जैसी सुरों की सरताज को मिल सकता है तो आप क्या चीज। जीवन में असफलता मिले, शुरुआती असफलता मिले तो घबराओ मत। हो सकता है कि सामने वाला आपकी एबिलिटी को जज नहीं कर पा रहा है, हो सकता है कि सामने वाला आपकी योग्यता को पहचान नहीं पा रहा है, हो सकता है कि उस, उसे आपकी योग्यता, आपकी एबिलिटी, आपका अनुभव उसको पता नहीं हो। तो आप घबराए नहीं, अपने काम के प्रति समर्पण रखें, मेहनत रखें, ईमानदारी से काम करते रहे तो आप एक दिन जरूर आगे बढ़ोगे। तो जरूरी नहीं कि काम के शुरुआत में rejection मिले इसका मतलब आप असफल हो गए, आप फेलियर हो गए। आप सफल भी हो सकते हो, बशर्ते अपने काम के प्रति समर्पण, ईमानदारी, धैर्य और मेहनत से आगे बढ़ते रहना, सक्सेस जरूर होंगे।